Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुछ विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स हम नर्सरी से लाए थे। इसको पहले दिखाऊंगी, फिर बाद में रिपोर्ट भी करूंगी। प्लीज़ वीडियो के एंड तक हमारे साथ बने रहे। वीडियो अच्छा लगे तो हमें एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी ज़रूर कीजिएगा। आइए देखते हैं हमारे साथ। पिछले वीडियो में हम आपको दिखाए थे किस तरह पट्टी मिक्स तैयार करना है विंटर की। अभी ये सारे प्लांट्स को हम रिपोर्ट भी करना है। अभी तो सारे नर्सरी में बहुत सारा विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स आ रहे हैं। देखिए, हम चार आस्टर की लाए हैं। देखिए, बहुत ही खूबसूरत प्लांट। इसका तो बहुत सारा कलर ऑप्शन आता है। ये कलर देखिए, बहुत सारा कलर इसके आता है। आप भी ज़रूर इसको लाइए। हमको ये एक एक को फिफ्टी रुपीज़ में हमको मिला है। ये चारों भी बहुत ही खूबसूरत कलर है इसकी। देखिए, बहुत सारा कलर भी और मिलता है इसका। आप भी ज़रूर इसको लाइए अभी नर्सरी से। अच्छा सा पटिंग मिक्स देकर इसको लगा लीजिए। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, ये विंटर का सबसे खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट पिटूनिया। पिटूनिया का तो बहुत सारा कलर आता है। ये कलर देखिए, खूबसूरत कलर, रानी कलर। इसके बाद देखिए ये लाइट रेड, इसका कलर भी बहुत ही प्यारा। ये डीप रेड कलर का देखिए, बहुत सारा कलर इसके आता है। इसके बाद देखिए ये पर्पल कलर का बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। इसके साथ ये लाइट पर्पल में वाइट बैरिकेटेड वाला। इसके साथ देखिए ये पिंक कलर बहुत ही प्यारा कलर है इसकी। और एक वायलेट के साथ ये वाइट कलर बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। देखिए ये लाइट पिंक कलर का बहुत ही प्यारा कलर है इसकी। देखिए इसके साथ हम एक डायंथस के प्लांट भी लाए हैं। ये हमको ए, ये भी हमको एक एक को फिफ्टी रुपीज़ में मिला है। इसके बाद देखिए हम जरबेरा के भी तीन प्लांट लाए हैं। बहुत ही सुंदर सुंदर कलर है इसकी। इसका तो बहुत सारा कलर ऑप्शन आता है। बहुत ही हेल्दी प्लांट। ये भी हमको एक एक को वन ट्वेंटी में मिला है। वो तो हमको वन फोर्टी बोल रहे थे, हम बार्गेनिंग करके वन ट्वेंटी में लाए हैं। बहुत ही प्यारा प्यारा कलर है इसके। देखिए बहुत ही हेल्दी प्लांट। ये ये हाइब्रिड वाले जरबेरा है, हमारे पास देसी वाले है। इसको हम वन ट्वेंटी में लाए हैं एक को। हम पहले से इसके लिए पट्टी मिक्स रेडी करके रख दिया है। ये जो हमारे सारे पुराने पॉट है, इसको हम इस तरह कलर कर दिया है। इस तरह सारे पुराने पॉट को जो हम पेंट कर देते हैं, बहुत ही खूबसूरत हो जाता है। अभी हम इस सारे पॉट में पट्टी मिक्स भर दिया है। ये सारे पॉट में हम पिटूनिया पहले लगाएंगे।
इस तरह छोटे छोटे पॉट में भी पिटूनिया बहुत अच्छे से चलता है। देखिए फ्रेंड्स, हम पिटूनिया को कैसे लगाते हैं आपको दिखाते हैं। हम एक को ग्रो बैग से निकाला है इस तरह देखिए। पिटूनिया की रूट बहुत ही सॉफ्ट है, इसका रूट ज़्यादा नीचे नहीं जाता है, ऊपर रहता है, इसीलिए पिटूनिया को इस तरह लगा है। देखिए इस तरह ऊपर रखिए, ज़्यादा डीप में इसको नहीं लगाना है, ऊपर लगाना है। देखिए इस तरह मिट्टी को चारों तरफ भर दीजिए। इसके रूट के पास हाथ नहीं लगाना चाहिए। देखिए इस तरह चारों तरफ मिट्टी अच्छे से भर दीजिए। इसको ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, नीचे की मिट्टी भी ज़्यादा नहीं निकलना चाहिए, इस तरह लगाना चाहिए। अब हम सारे प्लांट्स को लगा दिया है। देखिए इस तरह जितने भी प्लांट्स लाए थे सारे पॉट में लगा दिया है। अब हम सारे प्लांट्स में अच्छे से पानी दे देंगे। इस तरह देखिए अच्छे से पानी दे देंगे सारे प्लांट्स में। फ्रेंड्स, हम क्या-क्या प्लांट्स शॉपिंग की है और किस तरह रिपोर्टिंग भी की है आपके साथ शेयर किया है। आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye friends, happy gardening, take care.